दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखो पूरा गला का गला बैठ गया है, पर लेसन नंबर सेवन तक मैंने सब चीजें दे दी। अगर आप फॉलो करोगे तो आराम से आप 40 आउट ऑफ 40 ला सकते हो। अब लेसन नंबर एट भी लेकर आ गया हूँ। लेसन नंबर एट में मैं यहाँ पे वो सब चीजें बताऊंगा जो कल के एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग बहुत चिल्ला रहे हैं यार ये लेसन कैसे होगा, बहुत हार्ड है। आप मेरा ये वीडियो देखो पूरा का पूरा सब कुछ आपको मैं याद करा दूंगा। यहाँ पे मैं कोई डीप एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा, जितनी चीजें कल के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उतना ही बताऊंगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर और नीचे कमेंट होना चाहिए। देखो सबसे पहले आपको पहला क्वेश्चन ये पता होना चाहिए कि what are the two types of stem cell. पहला टाइप जो है एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल है, दूसरा टाइम है, जो दूसरा टाइम बोल रहा हूं, दूसरा जो टाइप है वो दोस्तों कौन सा टाइप है, एडल्ट स्टेम सेल। तो ऐसे आप दो टाइप्स पहले याद कर लो। दूसरा क्वेश्चन जो board exam ने पूछा हुआ क्वेश्चन है कि what are the uses of stem cell, और कोई भी दो यूजेस याद रखो जो board exam ने दिया है। सबसे पहला रीजनरेटिव थेरेपी याद कर सकते हो, जिसके अंदर आप सेल थेरेपी के बारे में लिख सकते हो, जहां पे हम जो डेड सेल है उसे हम क्या करते हैं, रिप्लेस करते हैं। दूसरा आप लिख सकते हो यहाँ पे ब्लड, ब्लड सेल जो है यहाँ पे उसे भी हम यहाँ पे अगर ब्लड सेल जैसे ब्लड कैंसर है उसके लिए अगर रिक्वायरमेंट है तो हम इसके हेल्प से हम बना सकते हैं। Then इसके बाद ऑर्गन ट्रांसप्लांट, जैसे अगर समझो किडनी जैसे ऑर्गन जो है वो फेल हो गए, लीवर जैसे ऑर्गन अगर फेल हो जाते हैं तो हम इसके स्टेम सेल के हेल्प से हम उस ऑर्गन को क्या कर सकते हैं दोस्तों, हम यहाँ पे ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, इस ऑर्गन को हम क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं। बट ये चीजें अभी सक्सेसफुल नहीं हुई है, बट आप आंसर्स में तो लिख सकते हो। Then इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे कौन से ऑर्गन है जिसे हम डेथ के बाद ही डोनेट कर सकते हैं। तो आई, ये देखो बहुत सिंपल सिंपल चीजें ढूंढ के लेकर आया हूं बुक के बीच बीच में। लीवर है, दूसरा हार्ट है और तीसरा आईज है। Then दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट है बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी में ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। बायोटेक्नोलॉजी में बस दो वर्ड्स याद रखो, एक आप याद रखो जेनेटिक चेंजेस और दूसरा हाइब्रिडाइजेशन। अब जेनेटिक चेंजेस कौन करेगा, हम करेंगे, तो इसलिए आर्टिफिशियल जेनेटिक चेंजेस याद रखना। Artificial genetic changes and hybridization किसके लिए दोस्तों, फॉर ह्यूमन वेलफेयर। आपको पता है पॉपुलेशन इतना बढ़ते जा रहा है तो अपने को उतना प्रोडक्शन भी करना होगा, तो इसलिए बायोटेक्नोलॉजी का बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसलिए artificial genetic changes and hybridization for किसके अंदर ये हम करेंगे, ऑर्गेनिज्म के अंदर, किस लिए, फॉर, फॉर ह्यूमन वेलफेयर। तो देखो यहाँ पे डेफिनेशन डायरेक्ट याद हो जाएगा, artificial genetic changes and hybridization in organism for human welfare. अब then इसके बाद दोस्तों की what are the benefit of biotechnology, बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको याद करवा दे रहा हूं। देखो सबसे पहला याद रखो टू इंक्रीज the yield, पहला याद हो गया। दूसरा expenses on disease minimise, have minimise, दूसरा याद हो गया कि, और तीसरा आप याद लिख सकते हो स्ट्रेस रेजिस्टेंस वैरायटी। जैसे कि अगर हम इसके अंदर जो वैरायटीज, जो सीड्स होते हैं, जो इसके अंदर प्लांट्स तैयार होते हैं, उसके ऊपर टेम्परेचर अगर चेंज ज्यादा कम होगा उसका ज्यादा असर नहीं होता। इसके ऊपर वाटर स्ट्रेस है, वाटर ज्यादा कम होगा उसका भी ज्यादा असर नहीं होगा। तो इसलिए हम इसे इस टाइप में जो बायोटेक्नोलॉजी के हेल्प से जो चीजें बनती है स्ट्रेस रेजिस्टेंट वैरायटी हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इस तरह से आप चीजें लिख सकते हो। कौन-कौन से एरियाज में इसका हेल्प किया जाता है, तो आप लिख सकते हो कि हम इसका डेयरी फार्मिंग में हम यूज कर सकते हैं, मतलब योगर्ट प्रोडक्शन ये सब के लिए हम मेडिकल फील्ड्स में यूज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है एंटीबायोटिक्स समथिंग।
मैं इसका यूज कहाँ पे कर सकता हूँ, genetic and non genetic technique के लिए हम यूज कर सकते हैं। और भी कुछ चीजें लिखी, जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो बायोमोलिक्यूल लाइक डीएनए, तो ये अलग-अलग चीजों में हम इसका यूज कर सकते हैं। देन दोस्तों इस इंडस्ट्रीज में भी हम यूज कर सकते हैं, बहुत सारे जगह। दोस्तों अब देखो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेस, हाइब्रिड, अब यहाँ पे कुछ चीजें लिखी गई है। सबसे पहले मैं आपको ये पूरी की पूरी चीजें याद करा देना चाहता हूँ। थोड़ा सा मैं इसको नीचे लेता हूँ, आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब देखो यहाँ पे जो चीजें आई है, पहला है हाइब्रिड सीड। हाइब्रिड सीड के लिए बस मेरा ये चीज याद रखो, gene of two different, gene of two different crops are recombined to form. तो यहाँ पे हम हाइब्रिड सीड्स कैसे फॉर्म करते हैं, हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, हम gene of two different crops are recombined to form hybrid of various crop. तो हम यहाँ पे दो डिफरेंट क्रॉप का हम जीन लेते हैं और उससे हम इसे फॉर्म करते हैं। और मोस्टली इस प्रोसेस का यूज किसके लिए किया जाता है, फ्रूट्स के लिए किया जाता है। तो याद रखना यहाँ पे कहीं लिखा होगा, देखो लिखा है, फ्रूट्स के लिए हम इसका यूज करते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, ऑलरेडी इस बार इंडिया ने एक को परमिशन दिया है जीएम क्रॉप को। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो अगर आपको करंट चीजों का नॉलेज है तो अच्छी बात है। देखो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप में आप क्या याद रख सकते हो, बस ये याद रखो, यहाँ पे जो भी क्रॉप है उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, इंटीग्रेट करते हैं foreign gene with their genome. तो दोस्तों हम यहाँ पे बस याद रखना कि देखो crop develop with desire character by integrating foreign gene with their genome. तो बस इतना याद रखोगे तो आपका ये काम हो जाएगा। फॉरेन जीन ये वर्ड याद रखोगे तो अपना काम हो जाएगा। देन दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट है आपका बीटी कॉटन। बीटी कॉटन के अंदर आपको क्या याद रखना चाहिए, बीटी कॉटन के अंदर कि देखो कॉटन प्लांट को ऐसा तैयार किया जाता है दोस्तों कि उसके अंदर, उसके अंदर दोस्तों ये देखो यहाँ पे जो बैक्टीरिया दिखाई दे रहा है बैसिलस थुरिंजिएंसिस से, ये जो बैक्टीरिया है इसके जीन को जो हमारा ये कॉटन क्रॉप है उसके जीनोम के साथ इंटीग्रेट किया जाता है दोस्तों, जिससे क्या होता है कि जब कॉटन प्लांट तैयार होता है तो उस प्लांट पे अटैक करने के लिए बॉलवर्म आता है। ये बॉलवर्म जो है ये याद रखना, ये उसको अटैक करने के लिए आता है, पर उसके लीफ में, उसके लीफ में ये टॉक्सिक रहता है, यहाँ पे उसके लीफ में जो टॉक्सिक रहता है जिसकी वजह से इसका डेथ हो जाता है। इसका डेथ होने के बाद तो इससे क्या होता है कि उस कॉटन प्लांट को कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाता है। तो इसलिए बीटी कॉटन के बारे में आपको बस पता होना चाहिए। बीटी ब्रिंजल भी इसी तरह से वर्क करता है। And the next one that is golden rice के बारे में आपको क्या-क्या पता होना चाहिए। गोल्डन राइस आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि विटामिन ए से रिलेटेड है, ये आपको एक वर्ड्स पता होना चाहिए। और 2005 में इसे हमें इंट्रोड्यूस किया गया जिसके अंदर 23 टाइम्स ज्यादा बीटा कैरोटीन था, विटामिन ए 23 टाइम्स ज्यादा था नॉर्मल राइस के कंपैरिजन में। बस इतनी चीजें अगर आपको याद है तो आप इस वाले पार्ट का कुछ दिक्कत नहीं है। बोर्ड एग्जाम ने इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा था और मैं हमेशा आईएमपी देता हूं कि भाई बायो फर्टिलाइजर के कोई भी दो एग्जांपल्स याद कर लो। राइजोबियम एक तो आपको याद होगा, एक नॉस्टॉक याद कर लो, या तो एनाबेना, जो आपको याद करना है दो तीन एग्जाम्पल्स है इसमें से जो इजी है। राइजोबियम आपने पहले पढ़ा होगा तो आपको याद होगा। देन एनिमल हस्बेंड्री में कौन सा हम दो प्रोसेस यूज करते हैं वो आपको याद कर लेना है कि हम यहाँ पे आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन प्रोसेस करते हैं और दूसरा है एम्ब्रियो ट्रांसफर।
ट्रांसफर जो टेक्निक है, ये दो प्रोसेस हम एनिमल हस्बेंड्री में करते हैं। और this improve the this it is help to improve the both the quality as well as quantity, quantity as well as quality. बस आप दोनों मेथड याद रखो, बस बात खत्म हो गया। Then इसके बाद वैक्सीनेशन का थोड़ा सा आप डेफिनेशन ये सब पढ़ लेना कि वैक्सीनेशन क्या है, शायद आपको दिखा नहीं, दिखा देता हूँ। ये देखो वैक्सीनेशन से रिलेटेड थोड़ी बहुत चीजें पढ़ लेना। मैं यहाँ पे देखो ये इससे रिलेटेड बता रहा हूँ, ये जो एडिबल पोटेटो है ये हम हमें इम्यूनिटी किसके अगेंस्ट देता है दोस्तों, बस उस डिसीज का नाम याद रखना, उस डिसीज का नाम है दोस्तों कोलेरा। ये जो है उसके अगेंस्ट हमें क्या करेगा, इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा। और कोई भी डिसीज इस, ये देखो यहाँ पे ई कोलाई के अगेंस्ट होगा तो उसके अगेंस्ट भी हमें प्रोवाइड करेगा। और ये डायग्राम देख लेना एक बार। अब दोस्तों नेक्स्ट है कि हमें इंटरफेरोन के बारे में बोला गया, शायद ये दिख नहीं रहा है आपको, थोड़ा सा मैं इसको नीचे लेता हूँ। हाँ, इंटरफेरेंस ये है, इसका यूज किसके लिए किया जाता है दोस्तों, ट्रीटमेंट ऑफ वायरल डिसीज के लिए इसका यूज करते हैं। और ये जो है देखो these are produce in blood है, और हम इसे हेल्प, अभी हम इसे जनरेट किसके थ्रू करते हैं, तो देखो यहाँ पे लिखा है कि with the help of biotechnology transgenic E coli are use for production of interferon. तो आज हम किसका यूज करके हम इंटरफेरॉन का प्रोडक्शन करते हैं, बस ये याद रखना ई कोलाई, बाकी कुछ इसके अंदर याद नहीं करना है। नेक्स्ट है आपका जीन थेरेपी। जीन थेरेपी में बस एक वर्ड से याद रखना जो आपके एग्जाम में आने के बहुत ज्यादा चांसेस है, फेनाइल कीटोन्यूरिया दिखाई दे रहा है ये आपको, ये यहाँ पे जो चीजें दिखाई दे रहा है बस यही आपको याद रखना है। और इसके ट्रीटमेंट के लिए यहाँ पे हम इसका यूज करते हैं। और एक और चीज आप यहाँ पे याद रख सकते हैं, एक तरह का एक कैंसर है, यहाँ पे आप याद कर सकते हो कि to treat the genetic disorder in somatic cell, somatic cell में जो भी जेनेटिक डिसऑर्डर होगा उसके ट्रीटमेंट के लिए हम जीन थेरेपी का यूज करेंगे, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। नेक्स्ट है अपना क्लोनिंग होगा। क्लोनिंग का डेफिनेशन, क्लोनिंग मतलब क्या होता है, कॉपी। तो देखो यहाँ पे लिखा है production of replica of any cell, any cell, किसी भी सेल का कॉपी तैयार करना है तो उसे हम क्लोनिंग बोलते हैं। इसका डेफिनेशन आ सकता है, इसके टाइप्स आ सकते हैं, इसके देयर आर टू टाइप्स, बस टाइप्स याद कर लो, reproductive cloning and therapeutic cloning, बस ये दो टाइप्स याद कर लो, आप इस पे ज्यादा मेहनत मत करो। अब देखो आगे आ गो, हाँ ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, what is bio remediation. Bio remediation क्या होता है दोस्तों, एब्जॉर्ब करना। एब्जॉर्ब किसको करना दोस्तों, toxic chemical and harmful pollutant. किसके हेल्प से करना, with the plant, with the help of plant and micro organism. देखो डेफिनेशन याद हो गया, टू एब्जॉर्ब, टू एब्जॉर्ब क्या एब्जॉर्ब करना, हार्मफुल केमिकल्स एंड पॉल्यूटेंट, किसके हेल्प से, with the help of plant and micro organism, is called bio remediation. ये अच्छे से कर लेना टॉपिक। एंड then दोस्तों अगर हम प्लांट के हेल्प से करेंगे तो उसे हम बोलेंगे फाइटो रेमिडिएशन। अगर यहाँ पे ये एक याद रखना, और यहाँ पे कुछ चीजें हैं, ये एग्जांपल्स हो सकता है कहीं पे आपको एमसीक्यू में आ जाए और दिखने में बहुत डेंजर है, पर मैं आपके लिए बहुत इजी कर दूंगा। सबसे पहला, सबसे पहला देखो यहाँ पे आप अलग-अलग याद कर सकते हो, योर सन से ये वाला ट्रिक याद कर सकते हो, सनफ्लावर किस सनफ्लावर का यूज करके अपन क्या कर सकते हैं, यूरेनियम और आर्सेनिक को एब्जॉर्ब कर सकते हो। तो मैं ऐसे याद किया हूँ, यूरेनियम मतलब यूअर और सन मतलब सनफ्लावर का यूज करके मैं यूरेनियम को क्या कर सकता हूँ, एब्जॉर्ब कर सकता हूँ। तो for the absorption of uranium and arsenic हम किसका, कौन से प्लांट का यूज करते हैं, तो ये आ सकता है क्वेश्चन, तो सनफ्लावर याद रखना, ये ट्रिक है। Then दोस्तों इसके बाद आप दूसरा ट्रिक ये याद कर सकते हो, हाँ आपको पता है कि एम एस धोनी जो है वो इंडिया के लिए खेलते थे, तो आप एम से मस्टर्ड याद रख सकते हो, एस से आप यहाँ पे सेलेनियम याद रख सकते हो। देखो इंडियन मस्टर्ड जो है वो हम सेलेनियम के एब्जॉर्ब, सेलेनियम को अगर मुझे सॉइल से एब्जॉर्ब करना है तो मैं इंडियन मस्टर्ड ये जो है ये प्लांट को हम, हम जेनेटिकली मॉडिफाई वेराइटी का हम यूज करेंगे। Then दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पे टेरिस विटाटा जो है उसको, उसका यूज करके हम क्या करेंगे, यहाँ पे आर्सेनिक का एब्जॉर्प्शन करेंगे सॉइल से, तो ये तो डायरेक्ट आपको याद रखना है। एंड then Pseudomonas, ये तो आपको याद होगा, बैक्टीरिया का यूज हम क्या करेंगे, cleaning the hydrocarbon and oil pollutant, तो ये तो सीडोमोनस याद है, हमने ऑयल स्पीलिंग, ऑयल स्पील में हमने पढ़ा है, तो ये वाला आपको पार्ट याद हो गया। और लास्ट वाला तो बहुत इजी है दोस्तों, रेडियो ड्यूरेंस याद है तो रेडिएशन से रिलेटेड है, बस ये हो गया। और लास्ट में, हाँ लास्ट में हम कौन कौन से ग्रासेस का यूज करते हैं, तो राई आपको याद होगा, क्लोवर आपको याद होगा, अल्फा अल्फा याद होगा, उसका हम यूज करते हैं। तो ऐसे थोड़ा सा इसको अच्छे से पढ़ लेना तो ये सब चीजें आपकी दिमाग में बैठ जाएगा। अब नेक्स्ट है डीएनए के बारे में, तो आपको पता है कि एक यूनिक आइडेंटिटी है, तो यहाँ पे पहला वर्ड्स मैंने इसीलिए उसको सर्च यहाँ पे अंडरलाइन किया था यूनिक वाले पे। Then दूसरा कि हम इस पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं पर्सन को डीएनए के अकॉर्डिंग, डीएनए फिंगरप्रिंट के अकॉर्डिंग। एंड दोस्तों इसके बाद हम इसको, आ, इसका यूज हम जनरली कहाँ पे करते हैं, फॉरेंसिक साइंस में करते हैं। तो अगर आपको डीएनए फिंगरप्रिंट में शॉर्ट नोट अगर कुछ आया तो आप ऐसी चीजें लिख सकते हो। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे अब सबसे इंपॉर्टेंट है ग्रीन रिवॉल्यूशन। अब ग्रीन रिवॉल्यूशन के अंदर आपको क्या याद रखना है, दो तीन पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए कि इसके लिए किसने, किसे फादर बोला जाता है ये आपको पता होना चाहिए, और किन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया। तो दो लोगों ने दिया, एक यूएसए के थे, मैक्सिको के जिनका नाम है नॉर्मन बॉर्लॉग, और दूसरा थे M S Swaminathan. M S Swaminathan ji का तो आपको नाम याद होगा, प्लीज याद कर लेना, एम एस स्वामीनाथन जिन्हें फादर बोला जाता है दोस्तों। एंड दोस्तों इसके बाद ग्रीन रिवॉल्यूशन का, और ग्रीन रिवॉल्यूशन किस लिए किया गया था, to increase the production of food grain, to increase the production of crops, ये भी आप लिख सकते हो। और इसके बाद एक दो पॉइंट्स आप अपने मन से लिख सकते हो। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में इतनी चीजें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है आपका व्हाइट रिवॉल्यूशन। व्हाइट रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड है, मिल्क प्रोडक्ट और मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट से रिलेटेड है, आपको सबसे पहले ये पता चल जाए। दूसरा कि हमें इसके अंदर सेल्फ डिपेंड होना है, ये आपको पॉइंट पता होना चाहिए। उसके फादर कौन है, डॉक्टर वर्गीज कुरियन, इनका डेथ अभी रिसेंटली हुआ, तो ये आपको पता होना चाहिए। और आनंद के बारे में आपको पता होना चाहिए, गुजरात में जो अमूल का है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। बस अमूल से रिलेटेड अगर अमूल का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। एंड then दोस्तों इसके बाद है व्हाइट रिवॉल्यूशन।
सॉरी व्हाइट हो गया ब्लू रिवॉल्यूशन। ब्लू रिवॉल्यूशन दोस्तों किससे, एक्वेटिक लाइफ से रिलेटेड है। देखो यहाँ पे लिखा है production of various useful aquatic organism with the help of, production of various useful aquatic organism का प्रोडक्शन करना किसके हेल्प से, वाटर के हेल्प से, इज कॉल्ड ब्लू रिवॉल्यूशन। अब दोस्तों यहाँ पे बीच के आप पॉइंट्स पढ़ सकते हो, पर एक पॉइंट आप मेंशन करना, नील क्रांति मिशन। ये गवर्नमेंट का मिशन है जिसके अंदर गवर्नमेंट सब्सिडी प्रोवाइड करती है, 50 टू 100% सब्सिडी गवर्नमेंट अपने, मतलब कि अगर समझो हंड्रेड, अगर हंड्रेड रुपए लगने वाला तो कभी कभी गवर्नमेंट हंड्रेड रुपए खुद खर्चा कर देती है, बोलती ठीक है आप लोग करो काम, हम आपको हंड्रेड पूरा देंगे, पर कभी कभी क्या करती है फिफ्टी रुपीज देती है। देन इसके बाद इंसेक्टिसाइड्स के आपको यहाँ पे पेस्टिसाइड के कुछ एग्जांपल्स याद होने चाहिए, डीडीटी, ऐसे कुछ एग्जांपल्स अगर एक बार आप याद कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है। और आगे दोस्तों ऑर्गेनिक फार्मिंग है। ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में ये पता होना चाहिए कि इसके अंदर हमको कोई केमिकल्स का यूज नहीं करते, इसकी वजह से सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है, फर्टिलिटी को नुकसान नहीं पहुंचता है सॉइल में, और इसकी वजह से जो हम केमिकल फर्टिलाइजर ये सब का यूज नहीं कर सकते। तो एक तरह से ऑर्गेनिक फार्मिंग जो है बहुत अच्छा है, हम नॉर्मल मैन्योर का यहाँ पे यूज करते हैं। नेक्स्ट है अब सोशल हेल्थ। तो यहाँ पे, यहाँ पे मैंने सब चीजें दोस्तों बता दिया। आप यहाँ पे फ्रूट प्रोसेसिंग ये सब, अच्छा हाँ, तो बस यहाँ तक, बस इतनी चीजें आपको पता होनी चाहिए, बाकी कुछ नहीं। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि 13 मिनट के अंदर मैंने बहुत अच्छे से सब चीजों को कवर करा है। थैंक यू सो मच दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।